Hello everyone, welcome to this channel once again. Today's topic is date functions for age calculation. Let's move to Google Sheet. आज देखते हैं Age Calculation करने के लिए फार्मूला। एज मतलब ह्यूमन का ही नहीं, कुछ भी हो सकता है, उसमें वारंटी पीरियड भी हो सकता है, लोन का Age Calculation भी हो सकता है, किसी प्रॉपर्टी का कितनी पुरानी प्रॉपर्टी है, current date minus start date निकालने हैं। इस फंक्शन का यूज़ करके देखते हैं। Is equal to date F, date diff, date difference, short में date diff, start date comma end date comma double quotation में वाई। अगर कोई भी पर्सन 25 अक्टूबर 1980 में बॉर्न हुआ है तो आज की डेट में वो 39 इयर्स का हुआ। अगर 87 का होता है 32 हो जाएगा। यहाँ पे दो डेट का डिफरेंस, इसका फंक्शन का नाम ही है डेट डिफ, डेट डिफरेंस से बना होगा ये date diff. Only total years निकालने के लिए is equal to date diff start date comma end date comma double quotation में वाई। नीचे भी ट्रैक कर देते। ये तो हो गया साल में। Is equal to date diff start date comma end date comma double quotation में एम डाल देंगे। तो ये अभी तक 25 अक्टूबर 1980 से लेके अभी तक ये वीडियो बनाने के टाइम तक, आज के डेट के टाइम तक 475 मंथ हो गए। इसको कॉपी किया, इसमें पेस्ट कर देंगे। और टोटल डेज देखना हो तो is equal to same चीज़ वही, date diff start date comma end date comma double quotation में डी डाल देंगे। इसको अभी तक डेज हो गए 14,468 डेज का हो गया ये, और ये 11,000। ये तो हो गया टोटल ईयर्स में, टोटल मंथ्स में और टोटल डेज में। इसी को या तो कॉपी कर लेते हैं या तो is equal to फिर से लगा के देखते हैं, date diff start date comma end date comma Y, double quotation में वाई।
ड्रैग कर देते हैं नीचे, बहुत सारे डेटा भी हो सकता है तो एक नीचे ड्रैग कर देंगे। अभी ये हटा ही देते हैं, है नहीं डेटा। इसी महीने का फर्स्ट मान लेते हैं, जून फर्स्ट से लेके ये 0 हो जाएगा, सॉरी ये 2020 होगा, मंथ भी 0 हो जाएगा, डेज हो जाएगा जितने दिन में 5 - 1 4 डेज। ये सारे थे total years, total months, total days. अब ये टोटल ईयर्स, अब टोटल ईयर्स के बाद के कितने महीने हो गए वो निकालने के लिए देखते हैं। Is equal to date diff start date comma end date comma YM। अगर ये मंथ अलग करते हैं 12, total year 39 year 7 month हो गए और ये 32 ईयर्स 5 मंथ हो गए। ये 0 मंथ है नहीं अभी। अब दिन निकालने के लिए is equal to date DIF date diff start date comma end date comma double quotation में MD कर देंगे। अब इसी को ड्रैग कर देते हैं, कॉपी पेस्ट कर देते हैं। ये हो गया 39 years 7 month 11 days, 32 year 5 month 15 days, 0 year 0 month 4 days का हुआ है। ये सेंटर में करके देखते हैं, ये टोटल ईयर्स हो गया, ये टोटल मंथ्स हो गया, ये टोटल डेज हो गए और ये टोटल ईयर्स हो गए। टोटल ईयर के बाद 39 ईयर 7 मंथ, फिर उसके बाद डेज। टोटल ईयर के लिए date diff start date end date comma Y, double quotation में वाई, फिर टोटल मंथ के लिए डबल कोटेशन में एम, टोटल डेज के लिए डबल कोटेशन में डी, सेम चीज बस YMD double quotation में, ये डबल कोटेशन में बाकी चीज सेम होगा, बस डबल कोटेशन में YM आ जाएगा। फिर डेज के लिए MD आएगा, बाकी सेम है। ओके गाइज, I hope ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। See you in the next video. Happy learning.